नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल SuccessPlace में। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आपको कौन कौन से स्टॉक पे अभी नज़र रखनी चाहिए, कौन से स्टॉक को अपने वॉच लिस्ट में रखनी चाहिए, जिससे कि आगे अगर निफ्टी में करेक्शन आता है, हमारे Stock Market में गिरावट आती है, एक तेज़ गिरावट की संभावना जैसी व्यक्त की जा रही है, कोई बुलिश है कोई बेरिश है, हर कोई अपना अपना रिसर्च कर रहे हैं कि Stock Market अभी बहुत तेज गिरावट आएगी, कोई कह रहा है Stock Market आगे जाएगी। तो देखते हैं जो भी हो, तो आपको इन सारे स्टॉक्स को वॉच लिस्ट में रखना है और इस पर हमेशा नज़र बनाए रखना है। और आपको अभी जो है निफ्टी को छोड़, मतलब Stock Market को, सारे स्टॉक को छोड़ कुछ खास स्टॉक पे आपको नज़र रहनी चाहिए। उस स्टॉक में जैसे गिरावट आती है, जो हमारा बाज़ार है, बाज़ार की तुलना में उसमें करेक्शन आती है, तो कितना करेक्शन आती है, तो इसके अनुसार आपको स्टॉक के अनुसार आपको अपना ध्यान बना के रखना चाहिए। जो अच्छे स्टॉक्स हैं उसमें आपको इन्वेस्ट करना चाहिए। तो आपको हम इस वीडियो में कुछ स्टॉक्स बताएंगे जो फंडामेंटली बहुत ही स्ट्रॉन्ग है। जैसे गिरावट आती है तो निश्चित है इन सारे स्टॉक्स में भी गिरावट आएंगे। तो और आपका अगर इन्वेस्टमेंट करने का मन है तो इन सारे स्टॉक्स में से जो आपको अच्छा लगे, जो आपके रिसर्च में अच्छा आए और आपका जो भी फाइनेंशियल एडवाइज़र है जो भी सलाह दे, उस स्टॉक में आप जो है निवेश कर सकते हैं। तो इसके लिए टेक्निकल एनालिसिस करना है आपको, टेक्निकल एनालिसिस को भी देखेंगे और फंडामेंटल एनालिसिस तो पहली बार होना चाहिए कि कंपनी का फंडामेंटल्स अच्छे हो, लगातार रेवेन्यू में इंक्रीमेंट हुआ हो और जो कंपनी का मैनेजमेंट है वो भी अच्छा हो। चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले बता दें, अगर चैनल पे पहली बार आया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बगल के बेल आइकन को दबा दीजिए। हमारे चैनल पर Stock Market से रिलेटेड बहुत सारे वीडियोज है जिसे देख करके आप Stock Market सीख सकते हैं। तो अगर आप Stock Market में बिल्कुल नए हैं तो चैनल पे जाइए और Stock Market के बारे में जो भी वीडियो है उसे देखिए, Stock Market सीखिए, अपना PORTFOLIO कैसे तैयार करते हैं, अपना PORTFOLIO को डाइवर्सिफाई कैसे करते हैं, तो इन सारे चीज़ों को सीखिए। आगे हम बताएंगे आपको कंपनी का फंडामेंटल एनालिसिस कैसे करते हैं, टेक्निकल एनालिसिस करते हैं, तो सारी चीज़ों को सीखेंगे। तो चैनल पर बने रहिए, चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए। तो यहाँ पर आ चुके हैं हम, देखिए निफ्टी का चार्ट है। इस निफ्टी के चार्ट से हम देखेंगे कि जो पीछे 2008 में भी हमारी एक तेज़ गिरावट आई थी, जब एक हमारा जो तेज़ गिरावट था 2008 का, उसको देखते हैं। तो ये हमारा देख लीजिए निफ्टी हमारा उस समय था कितना पर, निफ्टी अप्रॉक्स 6100 के आसपास था, तो 6179 6179 पॉइंट पे था। और यहाँ से गिर करके देखिए कितना गिरावट आया था, कितने परसेंट का, आप यहाँ से देख सकते हैं, देख सकते 58.35%, तो इतना का गिरावट आया था। और इस बार भी हमारे निफ्टी में 50% का, 40% का गिरावट हो चुका है। हमारा जो इस बार निफ्टी था वो 12,430 से कितना तक आया था, 75, देख सकते हैं 7511, मतलब 7511 तक। तो देख सकते हैं अपने 52 वीक हाई, मतलब ऑल टाइम हाई कहिए, 12,430 से गिर करके 7511 पे आया था। तो इतना बड़ा गिरावट था, 40% के अप्रॉक्स।
तो यहाँ पर देख सकते हैं अगर एक बार फिर से गिरावट आती है, अभी हमारा निफ्टी है 9154 पॉइंट्स पर, अगर यहाँ से फिर से गिरावट आती है 7000 के आसपास, 750 7500 के आसपास, तो समझ सकते हैं एक तेज करेक्शन आएगा सारे स्टॉक्स में। आगे जैसी संभावना जताई जा रही है कि डिफ्लेशन आने वाला है, इन्फ्लेशन के उल्टा, मतलब कंपनियां सामान तो बेचेगी, लेने वाले कम होंगे, तो इस तरह से कंपनी का जो ग्रोथ होगा, कंपनी का जो रेवेन्यू होगा वो कम हो जाएगा। तो निश्चित है कि उसके कारण स्टॉक में करेक्शन आएगा, Stock Market गिरेगा, क्योंकि जब कंपनी में ग्रोथ ही नहीं होगा तो लोगों का जो सेंटिमेंट है मार्केट में इन्वेस्ट करने के प्रति वो नहीं रहेगा। तो इन सब बातों का आपको ध्यान रखना है कि जैसे हमारा इस मार्केट में तेज़ी आती है या गिरावट आती है तो उसके अनुसार आपको अपना सेंटिमेंट बदल लेना है। तो यहाँ से देख सकते हैं 2000 में ये 2007 में स्टार्ट हुआ था और यहाँ देख सकते हैं कब तक चला था, 2009 के शुरुआत तक। तो देख सकते हैं दिसंबर 2007 से शुरू हुआ था और जनवरी फरवरी के महीने 2009 तक चला था। उसके बाद मार्केट में तेज़ रिकवरी आई थी। तो उस तरह से यहाँ पे भी देख सकते हैं मार्च से हमारा स्टार्टिंग है और अभी अप्रैल लास्ट होने वाला है। तो इस तरह से हमारा लगातार मार्केट में गिरावट आ रही है और कुछ रिकवरी भी देखने मिला। यहाँ से हमारा 7500 से रिकवर होकर के ये 1500 पॉइंट 1800 पॉइंट तक का रिकवरी भी देखने मिला। तो वहीं आप सेंसेक्स का भी देख सकते हैं, सेंसेक्स में भी यहाँ देख सकते हैं ये हमारा हुआ करता था कितना 20,000 से भी वो अबव, और इसमें गिरावट जब आई थी तो ये आ गया था कितना 8,325 पॉइंट्स तक। तो इसमें भी 60% का गिरावट था जो हमारा सेंसेक्स है। तो इन सब बातों को ध्यान में रखना है कि अगर इतनी तेज़ गिरावट आती है तो सारे स्टॉक्स में गिरावट होंगे, चाहे वो रिलायंस क्यों ना हो, चाहे हमारा TCS हो, HUL हो, तो सारे स्टॉक्स में गिरावट देखने मिलेंगे। तो आपको जो स्टॉक्स लगता है फंडामेंटली बहुत ही स्ट्रॉन्ग है, इसमें रिकवरी भी उतना ही फास्ट होगा जब मार्केट हमारा अप जाएगा। तो जब मार्केट में जब तेज़ी आएगी तो ये इस स्टॉक्स में रिकवरी भी उतनी ही तेज़ होगी। तो इसमें देख सकते हैं पहला है हमारा HUL, top 5 कंपनियों में से एक है, मतलब निफ्टी के टॉप 5 कंपनियों में से एक है हमारा HUL। अभी करंट मार्केट प्राइस देख सकते हैं कितना है 2285, और अभी कुछ ही दिनों पहले 2-4-10 दिन पहले ही अपना 52 वीक हाई बनाया है, कितना देख सकते हैं 2614 रुपीज़ का। 1 ईयर का लो 1656 रुपीज़। तो HUL देख सकते हैं कि 2008 का जो क्राइसिस था इसमें देख लीजिए, यहाँ से हम चलते हैं, देखिए 2007 में अप्रैल में इसका प्राइस था 205 रुपीज़। यहाँ से देखते चलिए ये 200 से नीचे कभी नहीं आ रहा है, देख सकते हैं। 2009 जून को हम चले गए, यहाँ पर देख सकते हैं HUL का प्राइस देखिए 2007 में कितना था 219 रुपीज़। आप यहाँ पर देखते जाइए, इसमें कभी भी 200 से नीचे नहीं आया, देख सकते हैं। सारे स्टॉक्स में आपको तेज़ गिरावट देखने मिलेंगे। हम आपको 2008 के भी क्राइसिस की बात दिखा रहे हैं यहाँ पर, ताकि आप कंपेयर कर सकें कि जो हमारा हिंदुस्तान यूनिलीवर है, इसका प्रोडक्ट कभी बंद नहीं होने वाला है। आदमी इसको प्रोडक्ट को कंज्यूम करेंगे ही करेंगे, चाहे डिफ्लेशन आ जाए, कुछ भी आ जाए। तो इसमें थोड़ा सा मतलब इसके प्रोडक्ट में जो सेलिंग है वो थोड़ा सा कमी आएगा, लेकिन ओवरऑल इसमें कोई कमी आने वाला नहीं है, क्योंकि ये डेली यूज वाले प्रोडक्ट्स हैं। तो देख सकते हैं HUL आपको जो जैसे गिरावट में मिलती है तो निश्चित है आप इसमें इन्वेस्ट करें। जैसे इसमें मार्केट में गिरावट आती है तो इसमें भी गिरावट आएगी, लेकिन और स्टॉक्स की तुलना में बहुत कम गिरावट आएगी। तो जैसे आपको मौका मिलता है तो इसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं। अभी HUL बहुत ही डिमांड में है, क्योंकि देख रहे हैं आप कि पिछले क्राइसिस में भी इसके प्राइस पर खास कोई फ़र्क नहीं पड़ा था। HUL में बता दें कि ये स्टॉक्स जो है आप तब इन्वेस्ट करें जैसे हमारा बहुत तेज़ गिरावट आती है STOCK MARKET में, तो इसमें भी आपको 20% 30% का गिरावट पर मिले तभी इन्वेस्ट करें। उसके बाद दूसरा स्टॉक है हमारा टाटा कंसल्टेंसी सर्विस TCS। आप देखिए इसके मैक्सिमम ये ईयर के चार्ट को हम देखते हैं। अभी इसका करंट मार्केट प्राइस है, देख सकते हैं 1821 रुपीज़। आप देखिए मैक्सिमम ईयर का हम चार्ट लगाए हैं, यहाँ पर आपको दिखाते हैं कि इसमें किस तरह का गिरावट था। ये देख सकते हैं 2007 में इसका प्राइस था 300, देख सकते हैं 309 रुपीज़, 324 रुपीज़। आप चलते हैं आगे, देखिए ये गिरते गया, इसका प्राइस में गिरावट आ रही है, तेज गिरावट देख सकते हैं। 2008 देख सकते हैं नवंबर महीने में 131 रुपीज़, मतलब 50% का करेक्शन देख सकते हैं। 2008 में इसमें 50% का करेक्शन आया था। तो देख सकते हैं तो 120 रुपीज़ देख सकते हैं, 120 रुपीज़ हो गया था प्राइस 2009 फरवरी में। तो देख सकते हैं एक तेज़ गिरावट आया था इसमें। फिर देख सकते हैं इसका प्राइस भी उतनी ही तेज़ी से ऊपर गया। तो ये है TCS, इसमें भी गिरावट आएगी क्योंकि जैसे हमारा डिफ्लेशन आता है तो इसके प्रोडक्ट और सर्विस का डिमांड जो है घट जाएगा। तो जैसे घट जाएगा तो कंपनी का रेवेन्यू घटेगा, जिससे इसमें आपको एक तेज़ गिरावट देखने मिल सकती है। तो TCS इसमें भी आपको गिरावट देखने मिल सकती है। तो जैसे ये गिरावट में मिलता है तो किस प्राइस आपको बाय करना है ये आपको एकदम तय कर लेना है कि इतना गिरावट होता है तभी हम इसमें इन्वेस्ट करेंगे। तो ये 1500 के नीचे आता है या 1500 के आसपास आता है तो आप इसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो अपना सारा निर्णय, अपना सारा रिसर्च कर लेना है कि किस प्राइस पे आपको इन्वेस्ट करना है इसमें। उसके बाद आता है हमारा एवेन्यू सुपरमार्ट। दोस्तों अभी आपको चार्ट दिखाते हैं इसका, ये ज़्यादा पुराना लिस्टिंग नहीं है कि ये आप 2008 क्राइसिस में इसका प्राइस में क्या डिक्रीज हुआ था, क्या इफेक्ट हुआ था वो देख सकें, क्योंकि ये लिस्टिंग उतना पुराना नहीं है। देख सकते हैं 2017 का लिस्टिंग है। तो इसका प्राइस देख सकते हैं लगातार अप ट्रेंड में है, लगातार इसका प्राइस अप ट्रेंड में देख सकते हैं। इसका लिस्टिंग हुआ था 600 रुपीज़ पे और लगातार अप ट्रेंड में है।
तो ये स्टॉक्स जैसे इसमें गिरावट आती है तो आप इन्वेस्ट कर सकते हैं, क्योंकि ये जो प्रोडक्ट सेल करता है वो डेली लाइफ यूज वाले हैं। तो जैसे लॉकडाउन ख़त्म हो जाता है, जैसे नॉर्मल लाइफ हो जाता है, इसका प्रोडक्ट सेल होंगे ही होंगे। अगर हम डिफ्लेशन, जो डिफ्लेशन है, डिफ्लेशन की बात करें तो उसका इफेक्ट तो हर कंपनी पे पड़ेगा, तो इसके ऊपर भी पड़ेगा। उसके बाद आता है HDFC bank. दोस्तों बैंकिंग शेयर का लीडिंग कंपनी है, तो जैसे डिफ्लेशन होता है तो इस पर उसका इफेक्ट पड़ेगा ही पड़ेगा। खर्च कम करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा कैश होल्ड करने की कोशिश करेंगे। चलिए आपको दिखाते हैं प्राइस। देखिए 2017 में इसका प्राइस था 171 रुपीज़, देख सकते हैं। आप आगे चलते हैं, देखिए 2008 दिसंबर में देख सकते हैं 105 रुपीज़ हो गया। आप देख सकते हैं 2009 में 92 रुपीज़, मतलब 50% का प्राइस में कट हुआ था, 50% डिस्काउंट में मिल रहा था 2008 में ये शेयर। तो देख सकते हैं, इसलिए हम आपको पीछे दिखा रहे हैं हिस्ट्री रिपीट इटसेल्फ, हिस्ट्री अपने आप को बार बार दोहराती है। तो अगर इसमें फिर से गिरावट आती है हमारे मार्केट में तो ये फिर से ये स्टॉक्स आपको बहुत ही नीचे देखने मिल सकते हैं, क्योंकि जो हमारा अभी बैंकिंग जो है वो बैंकिंग सर्विसेज अभी बंद है, तो इसका जो आपको अगले क्वार्टर का जो रिजल्ट आएगा उसमें बहुत ही तेज़ गिरावट देखने मिलेगी। तो इस तरह से आप बैंकिंग सेक्टर के जो ये लीडिंग स्टॉक्स है इसमें भी आपको गिरावट देखने मिल सकती है। 52 वीक हाई देखें तो देखिए 1305 रुपीज़ यहाँ पर देख सकते हैं, 52 वीक हाई प्राइस है और इससे बहुत ही नीचे ये स्टॉक सभी मिल रहा है, तो इसमें और गिरावट आपको देखने आगे मिल सकती है। अगला स्टॉक बात करते हैं हम बजाज फिनसर्व, बजाज फाइनेंस, ये दोनों बजाज ग्रुप का ही शेयर है। बजाज फाइनेंस में बहुत ही तेज़ गिरावट देखने मिला है। साथ साथ ये स्टॉक्स भी 10,000 रुपीज़ का हुआ करता था, देख सकते हैं 9,950 रुपीज़ का ये शेयर हुआ करता था। अभी आपको कितना में मिल रहा है, 4,410 रुपीज़ में मात्र। तो देख सकते हैं। और इसमें अगर जो हमारा STOCK MARKET में जब गिरावट होती है तो इसमें और भी गिरावट आपको देखने मिल सकती है। चलिए हम देख लेते हैं इसके प्राइस को, जो 2008 का क्राइसिस था उसमें क्या इफेक्ट हुआ था। तो देख सकते हैं उस समय ये कंपनी लिस्टेड नहीं थी, 2008 में लिस्टेड थी। देखिए 2008 में इसका प्राइस था 632 रुपीज़, बहुत ही हाई था इसका प्राइस, देख सकते हैं 632 रुपीज़। और देखिए यहाँ पर आगे चलते हैं, देख सकते हैं नवंबर में इसका प्राइस कितना हो गया, 97 रुपीज़। देख सकते हैं यहाँ से 93 रुपीज़ तक आ गया था 2008 के नवंबर महीने में। तो इस तरह से देख सकते हैं कि बहुत ही तेज़ गिरावट आपको इसमें देखने मिल सकती है। 90% तक का करेक्शन आ चुका था बजाज फिनसर्व में।
तो इसलिए कह रहे हैं अगर हिस्ट्री रिपीट होती है तो ये अभी प्राइस जो आपको 1000 भी आ सकता है, ये 2000 भी आ सकता है ये प्राइस। तो ये मैं नहीं कह सकता, आप बाज़ार ये बताएगा आपको कि इसका प्राइस कहाँ तक आ सकता है। तो आप बाज़ार पर अपना ध्यान बनाए रखें। अगला स्टॉक है हमारा रिलायंस इंडस्ट्रीज़। रिलायंस इंडस्ट्रीज ये बहुत पुराना लिस्टिंग है, इसका पर आप 2008 का इफेक्ट देख सकते हैं। देखिए यहाँ 2008 का इफेक्ट, 2007 में इसका देख लीजिए शेयर का प्राइस कितना था, 678 रुपीज़। और चलते हैं आगे, देखिए यहाँ पर गिरावट जब आई थी तो ये हो गया था कितना, 283 रुपीज़ का। कितना हो गया था, 283 रुपीज़ का, बहुत ही तेज़ गिरावट। तो देख सकते हैं रिलायंस में भी बहुत एक भयंकर गिरावट आई थी 2008 में, और ये अपना उस प्राइस को अचीव भी नहीं कर पाया था बहुत दिनों तक। देख सकते हैं 500, 400 देख सकते हैं, लंबे टर्म तक वो 600 रुपीज़ से नीचे ही रहा रिलायंस। फिर इसमें यहाँ से देख सकते हैं जब से जियो आया तब से इसमें एक मल्टी बैगर रिटर्न दिया है रिलायंस। जब से जियो आया तो एक मल्टी बैगर रिटर्न। तो यहाँ से देख सकते हैं कि रिलायंस अभी बहुत ही ऊपर भागा हुआ है, तो हो सकता है ये फिर से इसमें गिरावट आए। जैसे हमारा मार्केट नीचे आता है तो इसमें गिरावट आ सकती है, क्योंकि जब से जियो फेसबुक डील हुआ है तब से रिलायंस का प्राइस में लगातार अप ट्रेंड आप देख सकते हैं, इसमें बना हुआ है अप ट्रेंड, लगातार इसका प्राइस हाई होते जा रहा है। तो आप इस गिरावट वाले मार्केट में अगर इसका प्राइस नीचे आता है तो इसमें ज़रूर इन्वेस्ट करें। अगला है हमारा इन्फोसिस। तो इन्फोसिस देख सकते हैं ये 52 वीक हाई जो इसका है 847 रुपीज़, 847, और अभी शेयर का प्राइस है 660 रुपीज़। इसमें और गिरावट आ सकती है तो बिल्कुल आ सकती है। अगर मार्केट में गिरावट आती है तो इस स्टॉक में भी आएगा। ये स्टॉक ऐसे फंडामेंटली बहुत स्ट्रॉन्ग है, इसका मैनेजमेंट भी बहुत स्ट्रॉन्ग है। आप देख सकते हैं 2008 के क्राइसिस, देखिए 2007 में इसका प्राइस था 277 रुपीज़, और ये देखिए गिरावट आते गया, और ये 2008 दिसंबर में हो गया था 138 रुपीज़, और यहाँ पर देखे तो कितना था 295 रुपीज़, और लास्ट में आ गया था 150 रुपीज़। मतलब 50% का गिरावट आया था इस स्टॉक में। 2008 में जो क्राइसिस हुआ था उसके कारण 50% का गिरावट आया था। तो आप इसको देख करके अगर हिस्ट्री फिर से रिपीट होता है कि हमारा मार्केट क्रैश होता है, मार्केट में एक तेज़ गिरावट आती है, एक भयंकर गिरावट आती है, तो इन सारे स्टॉक्स में भी गिरावट आएंगे। उसके बाद देख सकते हैं IRCTC लगातार अपर सर्किट लग रहा था, जबकि मार्केट में भयंकर गिरावट है और IRCTC का बिजनेस भी बंद है और कब चालू होगा इसका कोई ठीक नहीं। फिर भी इसमें आपको लगातार up circuit, upper circuit, upper circuit देखने मिल रहा था, लेकिन अब जो है इसमें देख सकते हैं फिर से लोअर सर्किट लगने लग गया। तो तो ये आपको देखना है कि इस स्टॉक में आपको किस प्राइस पे इन्वेस्ट करना है, ये आपको तय करना है। देख सकते हैं ये हमारा जब IPO आया था तो ये हमारा लिस्टिंग हुआ था कितना पर, 700। तो यहाँ से लगातार ये अपना हाई बनाया 2000 के आसपास, और फिर यहाँ से लोअर आया कितना, 800 रुपीज़ के आसपास। फिर से ये अपर सर्किट देते हुए गया कि यहाँ तक 1462 रुपीज़ तक, तो फिर से लोअर सर्किट लगना शुरू। तो इन स्टॉक्स में भी आप इन्वेस्ट कर सकते हैं क्योंकि इसका बिजनेस मोनोपोली वाला है और नया लिस्टिंग है, लेकिन इसका भी प्राइस जब तक वो 1000 के नीचे नहीं आता है तो आप इसमें इन्वेस्ट ना करें, और जब भी करें SIP mode में, जैसे जैसे गिरावट आती है वैसे वैसे आप इसमें इन्वेस्ट करें। अपने जो कैपिटल है उसे 5 भागों में डिवाइड कर दें, और जैसे पहले इन्वेस्ट किए फिर अगर मार्केट में फिर से नीचे का मोमेंटम देखने मिलता है फिर उसको गिरने दें और फिर जो है दूसरा पार्ट उसमें इन्वेस्ट करें। इससे तरह से अपने कैपिटल को 5 भाग में डिवाइड कर लें। अगला है Asian paint. Asian paint 52 week high देखिए कितना है, 1916 रुपीज़, और अभी ये प्राइस चल कर इतना रहा है अपने 52 वीक हाई से मात्र 100 रुपीज़ नीचे, 100 नहीं 19 रुपीज़ कहिए, 1830 रुपीज़। चलिए हम 2008 क्राइसिस का इफेक्ट देखते हैं इस स्टॉक पे क्या था, क्योंकि ये स्टॉक्स उस समय लिस्टेड था तो इस पर 2008 का क्राइसिस का क्या प्रभाव हुआ था उसको देखते हैं। और ये देख सकते हैं कि जो लास्ट ट्रेडिंग डे है उस दिन ये 8 रुपीज़ 8 पॉइंट ऊपर था, तो अभी भी इसका प्राइस जो है नीचे आने का नाम नहीं ले रहा है, जबकि सारा मार्केट डाउन चल रहा है। अब देखते हैं 2008 क्राइसिस में क्या हुआ था। देखिए 2008 में इसका जो प्राइस था वो 100 रुपीज़ के आसपास था, 114 रुपीज़। फिर चलते हैं आगे, जो दिसंबर महीना है तो इसमें 92 रुपीज़, तो इसमें ज़्यादा गिरावट नहीं आई थी, मतलब अप्रॉक्स कहिए 20%, 25 से 30% गिरावट इसमें आई थी मात्र। देख सकते हैं 25 से 30%, तो कोई ज़्यादा गिरावट नहीं था उस समय। और अभी तो ये देख सकते हैं लगातार अप ट्रेंड में है, इसमें कोई गिरावट का नाम ही नहीं आ रहा है। जो अपना 1520 रुपीज़ नीचे तक आया था ये, उसके बाद फिर से ये अपने 52 वीक हाई के आसपास ही चला गया। तो एशियन पेंट जैसे ये 1500 और उससे नीचे आता है तो ज़रूर इसमें इन्वेस्ट करें। उसके बाद आता है Naukri.com। ये भी शेयर बहुत ही तेज़, इस शेयर को हम 1000 के आसपास से देख रहे हैं। ये शेयर बहुत ही तेज़ मोमेंटम पकड़ता है, जब भी देखे हैं ये बहुत तेज़ी से ऊपर जाता है। तो ये भी हमारा 2008 के क्राइसिस में था, उस समय इसका दाम था 340 रुपीज़। वहाँ से ये क्रैक होकर के देखते हैं नीचे कितना आया था, 100 रुपीज़ तक। देख सकते हैं 333 रुपीज़, 350 रुपीज़ तक प्राइस था इसका, देख सकते हैं। और वहाँ से टूट करके ये कितना तक आया था, 100 रुपी तक। बहुत ही तेज़ गिरावट था इसमें, बहुत ही ज़्यादा। तो फिर से ये देख सकते हैं ये अपना 52 वीक हाई, यहाँ पर कितना प्राइस था, 3078 रुपीज़। देख सकते हैं हाई कितना आया था, 3078 रुपीज़, और वहाँ से ये नीचे के कहाँ तक आया था, 1951 रुपीज़, तो यहाँ तक आया था ये। तो देख सकते हैं बहुत ही तेज़ी से ये भी स्टॉक्स ऊपर जा रहा था। लेकिन इसका भी जो काम है अभी तो कोई जॉब के लिए अप्लाई नहीं कर रहा है। अभी Shaadi.com इसका ही है, तो Shaadi.com पे अभी कोई यूज नहीं कर रहा है उसको। तो इसका भी जो रेवेन्यू होगा अगले महीने आपको बहुत ही बैलेंस शीट पे फ़र्क डालेगा। तो ये स्टॉक भी आपको क्रैश होता हुआ दिखेगा, इसका भी प्राइस आपको नीचे आता हुआ दिखेगा। तो सब पर इफेक्ट डालेगा, जो आगे हमारा डिफ्लेशन आने वाला है वो सब पे इफेक्ट डालेगा, ये लॉकडाउन भी सब पे इफेक्ट डालेगा। तो इन सब स्टॉक्स पे आपको नज़र बनाए रखना है, क्योंकि ये सब फंडामेंटली बहुत ही स्ट्रॉन्ग स्टॉक्स है। तो उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करके बगल के बेल आइकन को जरूर दबा लीजिएगा। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।